नमस्ते आदाब सत्स्रियकाल आज हमारे मंदिर के सालाने जलसे में आपका स्वागत है और हम आपको बहुत ही बढ़िया कहानी सुनाएंगे अरे तुम कहानी सुनाओ फैसला हम करेंगे कि अच्छी है या नहीं तो भाई और बहनों हमारे गाओं के बड़े ठावकर के मंदिर में ये बहुत ही बढ़िया मेला लगता है और ये परमपरा सदियों पुरानी है इस गाओं में इस जलसे का खास महत्व है आगे बोलो वरना खामखाद दंगा फसाद हो जाएगा ये तुम अच्छी तरह जानते हो कहीं मेरी ही कहानी ना खत्म हो जाए भाईया तु अपनी कहानी चालू रख हाँ जैसे धरम की रक्षा करना सबका कर्तव है ठीक वैसे ही अपने गाओं की रक्षा करना हर एक परिवार का धर्म है वो देखो बड़े ठाकूर की मूर्ती कैसे गर्व से सीना फला के खड़ी है बड़े ठाकूर वो कौन है बहुत साल पहले एक कच्छाधारी गैंग था शरीर पर तेल और मिट्टी लगा के लोगों पे आक्रमन करते थे बच्चों और औरतों पर भी दया नहीं करते थे सब को बेरहमी से मारने के बाद उनका समान लूट लेते थे उस वक्त यहां ब्रिटिश हुकूमत थी वो भी हार मान चुकी थी तभी एक हिंदुस्तानी शेर ने अपनी जान पे खेल कर अकेले ही उनसे लोहा लिया और सब को फकल लिया वो थे जाबाज पड़े ठाकूर साहब सभी ड़कैतों को काउम इलाके उल्टा लटका दिया गुस्से से सब को पीट पीट कर मार डाला उनका गुस्सा देखके कोई ड़कैत आसपास भी फटकने की हिम्मत नहीं करता था गुना मानों खक्व हो चुका था हर तरफ शांती शांती थी ब्रिटिस सरकार ने लॉड मैकॉले के नेतरत्व में पुलीस कमीशन का गठन किया ये कुछ 1861 की बात है सिपाईयों की भरती शुरू कर दी गई बड़े ठाकूर की वीरता के किस्से उनके कान तक पहुँचे अंग्रेजों ने उन्हें नौकरी के लिए बुलाया और वो यहां के पहले पुलीस आफिसर बन गए पुलीस की वर्दी में बड़े ठाकूर भगवान की तरह इस पूरे गाउं के लोगों की रक्षा करते यहां तक के जनता ने उन्हें शिव, विश्णू, महेश के रूप में देखना शुरू कर दिया था उनकी इतनी विशाल मूर्ती बनाई गई और उन्हें सुरक्षा का देवता कहा जाने लगा उनके बाद उनके वारिसों ने पुलीस अफसर बनके उनके नाम की आन, बान और शान को बरकरार रखा गाउं में हर साल बड़े ठाकूर के सम्मान में एक जलसे का आयूजन किया जाता है उतना ही नहीं, गाउं वाले इस परिवार को बड़े ठाकूर पुलीस वाले के नाम से बुलाते हैं अपनी मूचों को ताओ देते हुए कुमार साब भी इसी परिवार से हैं और पुलीस अफसर है मतलब अगले साल इनका बेटा पुलीस बनकर इधर चीफ गेस्ट बनेगा, सही कहा के नहीं? ओए बगवास बनकर! गलत कहा क्या? बेटे की हाइट दो इंच कम है, पुलीस चांस कैंसल अगले साल जलसा होगा भी या नहीं भगवान जाने अरे खड़े क्यों हो धोल बजाना शुरू करो एक बड़े ठाकुर आशरवाद दो कि हम इस गाउं के खुशाली की रक्षा कर सके इस गाउं की सुक्समृति बना रहे ठाकुर मंगलम अग्वार विश्णु मंगलम कर बत्जा इनकी रक्षा करना अरे पिताजी क्या हुआ पिताजी अब ठीक है ए भगवान ए बड़े ठाकुर पीडियों से मिली सक्कौरों क्या मेरे साथ खतम हो जाएगा बेटा टिंगू पैदा हुआ इसने पुलीस में भरती नहीं हुआ सालाना जल्सा नहीं कर पाऊँगा इसने मुझे माम कर दे नाम रभू पिताजी शांग हो जाएए आप ऐसी बाते मत कहिए यह मेरी बदकिस्मती है कि मैं पुलीस नहीं बन पाया पर मेरे बेटे को पुलीस बनाकर मैं ये परंपरा निभाओंगा बड़े ठाकुर के सामने मैं वचन देता हूँ पिताजी मेरे बेटे को पुलीस बनाकर मैं ये परंपरा निभाओंगा बड़े ठाकुर के सामने मैं वचन देता हूँ एक मिनट रुको हाइट तो हिडंबा जैसी है ठीक पौने चार का अलाम लगाया है चुप चाप उढ़ जाना रेवती रेवती अरे मुहरत निकल जाएगा अ माँ डेलिवरी ठीक बारा बचकर एक मिनट पर होनी चाहिए जाओ जल्दी वुलिस आफिसर पैता हो गया मेला बच्चा शुक्रिया हम सबका तन मैं तन मैं ठाकुर अपन फाग यहां से चुटे ठाकुर मुझे माफ कर दोग मैं यह जल्टी फिर नहीं करूंगी बॉले ठाकुर का पोता है अरे मुझे तो राजा मिला पुलिस की पड़्चे किसे मली दे दो मुझे सबसे बड़ा तो राजा होता है मेरे लिए पूलिस ही पावर है ज़ल अगली बदली कर लेते हैं तनमय तू पूलिस है न में से चोर को ने बता सरा कि यहीं जोर रहे हैं छुर से लगता है तेरे पास सूपर पाइर हैं यह मिनट रुको और अब एक मिनट एक अब कि खीचो अब क्या कर रहे हो आप यहीं किलामाद लटाट अरे लटकेगा तभी तो लंबा होगा और लंबा होना है तुझे बहुत शाबाज क्या करें चल चल अंदर एक दो तीन चार पांच बीच में मत बोलो अरे अंदर जाओ पापा नहीं तुम जाओ यह क्या है अरे अभी दस बार और डुपकी लगानी है तुमें अरे तन में तुझे पुलिस बनाने के चक्कर में तेरा बापका साही बच्चे भाग जा यहां से उस गभे से दूर ही रहना चल बता मा बता मा भूल चोड़ो मा चोड़ो हुआ यहां जोड़ो हुआ है यहां यहां पाशाय फट यह सब देखकर डर क्या होगे तो पुलिस कैसे बनोगे आज से तुम किसी चीज से डरोगे नहीं बादा करो मुझसे कि के अर्य गाहां बादा इस साल के एन्वल स्पोर्ट्स फॉंक्षन की कबडडी लॉंग जंप हाई जंप हाई हंड़ेड मीटर रेस में पहली पोजिशन पर है तनमे ठाकूर तनमे इतने अवार्ड्स जीते हो खुछ बोलोगे नहीं स्टूडेंट्स के लिए एक इंस्पारिंग स्पीच तो दो माइक के पास आजाओ पुलीस ऑफिसर बनने वाले हो रॉब्स से बोलो अच्छी सी स्पीच दे ना कि आप सभी लोगों का यहां स्वागत है लड़की की आवास में बात कर रहा है अरे खुद की आवास में बात करो ना ऐसे क्यों हो रहे हो में आवास क्यों बतल जाए अपने आप आवास बतल जाए मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूं नाम क्या है आपका तनमय ठाकोर वैसे तो नॉर्मल आवास में बात करता है पर जब भी डरा हुआ हो या बहुत ज्यादा टेंशन में हो या खुश हो तो लड़की जैसी आवास हो जाती है और रिलैक्स होने की बाद वापस नॉर्मल हो जाता है अधिया अंकल आगे मोबाइल कॉन कबड़ी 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 आजा समक चलो कबड़ी कबड़ी चल चल अंदर की ओरत तो जगा अधिक जानू आजा जा जा आजा आम तोर पे करीब 14 साल की उम्र में लड़कों की आवाज हॉमनल चेंजिस की वज़स से थोड़ा बदल जाती है कुछ लड़कों में या आवाज नॉमल नहीं हो पाती और पतली ही रह जाती है मेडिकल साइंस में से प्यूबा फोनिया कहते हैं कुछ लोगों की आवाज गुसा आने पर थोड़ी पतली हो जाती है लेकिन जैसे ही गुसा निकल जाता है तो आवाज पहले के जैस वापस नॉमल हो जाती है पर तनमय के केस में जादा खुश या जादा घुसा होने की वज़े से इसकी आवाज बदल जाती है ऐसा केस हमने पहले नहीं देखा वैसे इसके सारे टेस्ट और सारी रिपोर्ट्स बिल्कुल नॉमल है प्राप्लम सिर्फ एक ही है कि आवाज लड बेटे को पुलिस ऑफिसर बनाओगी कहके कि उसकी खराब कर दी आपने बहुत हो गया अब उसे अपने तरीके से जीने दीजिए यह तंत्र मंत रिकाल आजादू इन सबसे मैं तंग आ चुकी हूँ इस घर में अब यह सब कुछ नहीं चलेगा तब किसी की बखवास के हैं सुनंगा में पुलीस में नहीं जाऊंगा मैं कुछ नहीं करूंगा कैसे मत बोलो मेटा अ आपकी विए से मेरी हालत हुई सब लोग मुछ में हशते हैं मेरा मरत लोड लोड़ करता है च्वाया द के लिए यह मत भी बर सा है आप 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 कि अप आप कि अप अप आप यह है है तर्मै पाश रुपे कम पड़ रहे है तू देगा तू अप कि अप पाइब आप इसको हिसाब में लिख लिए पान का दुकान समझा इसको चलने कर यहां से ओए बोला ना देशी माल नहीं मिलते हैं यहां पर आप अच्छे से देखो ना यह तेर रहो बोला थाना जायां से क्यों जाओं तुम मेरा बाप है क्या ना टेक नहीं तन में यह हीरोगिरी कहीं और करना रोकडा रख माल ले अच्छे साथ सालों से जब भी कोटा चाहिए होता यहीं पर आता हूं मैं आजु धार पेक पववा मांगा तुम बुलता हाथ में रख बहुत गलत पात होना है हिसाब लगाओ भाईयों पर डे दो पववा लिया तो महीने के कितने पववे हुए पूरे साथ पववे हुए और एक साल के एक साल के साथ सो बीस हो गए एक नमबर अब साथ साल का कौन बताएगा यही कोई चार पांच हजार भाई कच्छा है इसका हिसाब कुल पांच भाई तू जीनियस है एक काम कर तू काउंटर पर बैट रो टकले से चकना बटवा हर पाउवे पे पाच रुपे मुनाफ़ा कमाया तो बताओ पाच्सो चालिज पेसने कितना मुनाफ़ा कमाया पाच्छीस हजार रुपे तन में भाई जी हो मेरे कैल्किलेटर मैंने इस पर पाच्छीस हजार रुपे लुटा है और उसके बदले पाउवा मांग रहा हूं तो मुझे भेकारी कितरा चिड़ा कराई है तेरा हिसाब मस्त है अब बोल पाच्छीस हजार लोटाएगा या प्राइगे ले फुल हाफ ले अटाइगे अटाइगे जागे बीवी की मान पीके गाड़ी चलाना मनाये साइकल चलाना थोड़ी कुना है है मैं साइकल चलाओंगा पीक के मुझे ने कोई रोप आज तेरी भूत्यां पंती निकाल दूँगा तायर पंचर किया इसकी अवा निकलिये मेरी नहीं हाथ में आया ना तुम्मु उसे टायर में हवा भरवाओंगा आज मैं आम आदमी नहीं ब्यवडा हूं ब्यवडा कि दर है यह मक्खी की भिन बिनाने की हावाज से मैं डरने वाला नहीं हूं मक्खी की तरह है तुझे मस्सर के रख दूंगो तो कुछ भी हो रहा है यह सब मेरे बापदादा की करतूत है उन्होंने तंत्र मंत्र किया और इसमें तुम सब का भी हाथ है लड़की की आवाज इंस्टॉल करती इतना डिप्रेशन में हूं के रोज दारू पीता हूं तुम लोगों की वाज़ा से तुम लोग तो मरेवे हो है पर मुझे हर रोज तिल-तिल मरना पड़ता है और बच्चा-बच्चा मुझ पर उंगली उठाता है हर लड़का लड़की से घबरा के बात करता है लेकिन अगर मैं घबरा हूं तो लड़की की आवाज निकलती है ऐसा क्यूं कि तुम सब कर टाइम पास हो गया और में म नहीं किया तो तुमारा मरना हराम कर दूँगा यह पड़क लुक के वप उश्पकेट थार की पदी और इसकी पड़ुसंद हाँ तद आवास पदल गई हाँ हाँ पापरे हाँ साइकल गया भाड़ में कल पुरक खंबावदार क्याओंगा देख लेना अच्छा सबक्सिखाबे रहूंगा आईए माजी मंदिर के उत्सव में गई थी ना कब वापस आई अपने घर भी नहीं गई सीधे यहाँ पर चली आई यह सब क्या है पहाड़ी शहेद देशी अंडा तनमय को खिला देना उत्सब जाकर मेरा दिल खुश हो गया इतनी रौनाक इतना आनंद वाँ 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 इसी बहाने दूर पास के रिष्टेदारों से मिलना हो जाता है बड़े यहाँ साथ ओती तो और मज़ा आ जाता मां मां तैयार मां हां बहुत जल्दी हमारे मंदर में भी उत्सब मनेगा अच्छा माजी हम मंदिर जाके आते हैं आज आप खाना यहीं पर खाके जाना ठीक है मेरे बिना ही मंदिर जाओगी आइस्ता बोलिए तनमय ने मंदिर पु बाइक लेके क्यों घूम रहा हैं क्या करें इनके पैसो से जो आईए रात को तुम बार में बाइक छोड़कर आते हो और सुबह सुबह इनको लेने जाना पड़ता है अब तो आदत सी पड़ गए यह तंग आ गई हूं मैं भी तुम हूँ बन रखो चल मेरे साथ गाड़ी तनमय इन पेपर्स पर साइन कर दे बिटा तुम भी न मा जब देखो ढाकिये की तरह जौब एप्लिकेशन पर साइन करवाती रहती हो वैसी बात नहीं है हमारे देश में पर्मेरेंट जॉब की बिना टेंप्रेरी वाइफ मिलना भी बहुत मुश्किल है कोई न कोई कि यहां आओ बेटा कितनी क्यूट हो है कैसी हो कि दवाई टाइम पर लेड़ा ठीक है अपना भ्यान अठना हो को कि रुक रुक दाड़ी दगा कि लेकिआजा कि लग रहा हो ना एकदम हीरो माफिक उठाना बैनर को कौन हो तुम लोग और यह सब क्या कर रहे हो यह गवर्मेंट का काम है हटाओ इसे पबलिक को परिशान मत करो अपना भाई भी गवर्मेंट है हर काम में उनका ठपा होता है बोला ना हटाओ बैनर नर्स मैडम बच्चों को पोलियो का टिका दे और चुप-चाप सरक ले लिपिस्टिक लगा और चलती बन अपने काम पर ध्यान दे भाई का बैन में करेंजयो है जाए है है राख शाप मवाली बड़े ठाकुर का पोटा आया है उसके सामने तुछ रड़की को छेड़ा है अरे तनमे भाई आप क्या कलती हो गई इस पच्छडे को अठा देता हूं चलो चलो पर निकालो फट आफट निकालो तो और नाम सुनते एं कैसे भाग गए खास 2 कि पर दो दोत्तली के लिए दो रुमाल्ड गले में और सर पर बांदते हैं मैं क्यैं जानती नहीं हूं रुमाल तुने क्यूं बांदा स्गेस्लिए ना शुकर मना उस लड़की और बुढ़िया ने मिलके आज तेरी इज़त बचा ली उड़ालो तुम भी मज़ाक उड़ालो चल चल गाड़ी रोप थोड़ी देर में लेने आ जाना अरे कहां जा रही हो बाई का ब्रेक ठीक करने के पैसे तो दो अच्छा याद आ गया विकारी तो दिखाने ही कहीं रास्ते में बहुत अशी है लव दो रिक्षा बेटे ने फॉर्म साइन कर दिया ना हाँ हाँ उसकी मा हूं मैं आग बनके साइन कर दी ऊपर रेलवे का फॉर्म रखा और नीचे पुलिस के फॉर्म पर साइन कर वाली साइन तो हो गये लेकिन एक्जाम हाल तक भेजना मेरा काम है उसे उसमें पास कराना बड़े ठाकुर का है हाई यह बता यह अजीब सा दिखने वाला प्राणी को ने यह दिखने में बेशक भालू लगता है लेकिन दिमाग से शाप है लोग एक दूसरे को चेहरे से पहचानते हैं लेकिन इस आदमी को कहीं स से भी पहचाना जा सकता है खास कर इसके बाल और गंदी सी स्माइल से हाई देखने में यह टेड़ी बैर है लेकिन मेरे लिए यह ठंटी बेर से कम नहीं है दिन बर अपनी चमकाता रहेगा है ब्लू कमीज तुह बढ़ाई बत्तमीज मेरी बुद्धी को आराने वाला दु टेलीफोन नमबर्स अपने ओफिस के डेटाबेस से देड़ा बस उनी पैसों से शर्ट खरीट डाली और और यह वोल्ट है यह उससे लिए चोटे यह टेटा का पंड़ा समझाना लाइफ में चेंज चाहिए तकदीर बनलने वाली है किसमत खुलने वाली है किसकी बैर सामन यह मुझे जोड़िये भगवान पर विश्वास नहीं कर रहा है आप तो मांजा बच्चा अरे बाव हलो हलो कुछ बोलो बात प्लोट नमबर आठ गली नमबर आठ मुझे जल्दी पाशो मैंने तो कुछ बोला ही नहीं लगाएगी तेरी वाठ पैसे मिल जाएंगे पक्का बहुत बढ़ गया आदमी ते क्या बखना है भड़ गया इसको आजी टपकना था बरेवसरी कबरी कैसे करूंगा तुम्हारा कितना हुआ पाच हजार क्या बात है बढ़ने के बाद भी सटेल्मेंट के लिए उसे लिस्क में मेरे फ्रिज कभी पसा होगा बजाओ ललललललल बैंड वाला या पाइसा देसको आज बाप वहाँ बैंड वाले को सबसे आखिर में अज़ा जप्राइब बैंड डिकता हूंँ अचा कबर खोदने वाला जूते बैंड सकता अब चीलीवेस ओलेले आलू बैंसे आया हूं मै एक्टे तनही तुम्हारी दिखत के ए ए प्रे पैसे मांगे ताइम तो लगेगा लंग अोसमें रखख सडला समान गटर में फेखके रीजर साथ में लेजाओंगा हो अबमा सिरा समने मेरा मतलों अबीव 1 बजेख जल्दी जल्द आ तुने मुझे अड्रेस दिया चाचा जी डाल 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 चाचा जी ऐसे चले गए बिना स्टेटेस अफडेट किया चले गए पॉरें ट्रिप पे नहीं गया जैसे अबडेट करते हैं गलत बुल दिया कितना बड़ा दिल था इनका पूरे शहर को कर्द बाठते थे मेरे बाप के पैसे तो क्यों चुकाएगा कितना दिना है सिर्फ तेरा हदार पेमेंट मांगने से पहले सिचुएशन दो देख लिया कर टाइम पर नहीं आता तो बहुत पिड़ता तु एक बाद कहूं बार खाने में उतना दर्ब नहीं हुआ जितना दर्ब तेरी आक्टि तेरा रूठा हुआ सात्वा प्यार तुझे साथ दिन में मिल जाएगा साथ हुए चोदा तेरा लगी नपर साथ है बुड़ी देखना तेरी लगेगी तेरी लगेगी लगने वाली है बैटा बुड़ी अच्छा भला मैं सीधे काम पे जा रहा था आठ नंबर का अच्छली चिंपांजी तो तो ए गुट्टी लगत्यु अश्ली सोना है दा सजार का तो हो गई है ईविधा वाच्छा चिला क्यों रहीं है वे शार्यों मारो प्लिस वाला थाकुर कल्टी मारो बागा अबाईगा मसा अरे नादो के पीछ पड़ गया अरे घुस्टा जमाल दोपी समाल अरे रास्ता बुना दिया जिल्दी जल्दी बॉल रहा है पेटा पेदा हुआ है तुमारी बीवी को नहीं मेरी सास को मुभारक लगती है डॉक्टर इनसे नहीं हो रहा है मैं मदद करूं क्या मेरा मतलब था कि मैं आपकी दूसरे इलाद से मदद कर सकता हूं इसे पूरा भर के लिए यह तुम मेरा है इसमें लिए अब ठीक है अब लेके जाए है फेवडो का डैनी यहां से कोई बाबा गया है मैंने ध्यान नहीं दिया भाई तुम पीबी पे तो धन देता है ना कुछ नहीं करता है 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 अज से तु और तेरा चवदिश तोनों बन गलत बताता है अंदर कौन है बाहर निकलो क्या है चुपकर ना डो मिनिट रोक नहीं चले हुए करे ले ले निकल भाई खड़े की वह अंदर तो जाओ अच्छा वह इतनी जल्दी काम हो गया तब भी तुम्हारे पास है अच्छारे नंबर निकाल अरे यह तो कलेक्शन के लिए मेरा पीछा करते करते होस्पिटल तक पहुंच गया यह मरम पट्टी कहा होता है सीधे जाओ और मॉर्चरी नीचे है अंदर एक बॉड़ी यह ठीकाने लगा था चल डाक्टर क्या प्रॉब्लम है है लोन का पाईसा चाहिए चलाटा कैसे पहचाना मुझे इतनी बड़ी-बड़ी आख है तुम्हारी पहचानूंगा नहीं क्य क्या हुआ है एक मईयत में गया था वहां मेरी मईया बहनों के थोबने तोड़ डाला मेरा दवादारू के साथ मिठी देते बचके इसी तरह आया था बाल बगके थागए थोड़ा आराम कर लेता हूं अब मुझे कोई नहीं देख पाएगा दुख ना है क्यों तू डॉक् पुलीस वाला चुप जाओ फोन भी नी लगवा उसका है डॉक्टर नी एमाइट टाइम पे देना चलता हूं समय समय समाच अरे नास पीट्टे हमारी मेनत पांगी फेड़ दिया उट्टिया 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 उट्टियर गया अब तो समय से नी सकते थोड़ा पानी भाग भाग के थक चुकाओ सर यह लो इस चेन ने मेरा चेन लूट लिया भाई आज के बाद मैं वादा करता हूं कि यह चोरी चकारी सब छोड़ दूंगा निकल लो सर थैंक यू सर वो ना चेन चुरा के भागा था एक छोटी बच्ची की है यह चेन है थैंक यू सर थैंक यू सर थैंक यू सर थैंक यू सर है यह बात करना है क्या एक ग्रींट्रेस मड़म यह आपसे शादी करना चाहता है आप जाओ रुक जादू ले राजा आ अगा हुआ है कि कि पुर्वास की सुना में पुलिस पे नहीं जाओंगा मैं कुछ नहीं करूंगा पुर्व क्या हुआ अकेले क्यों बैठे हैं पिछले बारा सालों से तनमय ने मुझसे बात नहीं की उसका घुस्ता जायज है किसी भी जवान आदमी की आवाज लड़की जैसी हो जाए तो वो यही करेगा उस पर क्या गुजर रही है यह तु वही जानता है मैं पिताजी को दिये वचन को निभाने की कोशिश करता रहा और इसी कोशिश में अपने बेटे की क्या इच्छा है ये मैं नहीं समझ पाया इसमें आपकी कोई गलती नहीं बेकारी परेशान हो रहे हैं आज की जनरेशन हमसे ज्यादा कॉन्फिडेंट है उन्हें लाइफ में क्या चाहिए अच्छी तेरा पता होता है एक दिन सब ठीक हो जाएगा आपका वादा पूरा होगा विश्वर खुद रास्ता निकालेंगे अगा अगया अगया प्लीज बैट चाहिए लेदर प्रोसेसिंग के लिए जगे ढून लिया आपने राने खेट के पास दो जगे हमने सेलेक्ट की हैं सर यह जगे बहुत बड़ी है लेकिन एक मंत्री के मंत्री जी की जमीन के आसपास खेट भी है तो किसानों को नुकसान पहुंच सकता है सर बीस सालों से मंदिर में कोई पूजा नहीं हुई है ना कोई फंक्शन हुआ है ना ही मेला सर इस मंदिर की एक प्रथा है मंदिर में पूजा तभी होगी जब वहां के एक बड़े ठाकूर के परिवार से कोई पुलिस में भरती हो वहाँ आखरी पूजा तब हुई थी जब उसी ठाकुर परिवार के कुमार ठाकुर पुलिस में भरती हुए थे पर उनका बेटा पपु ठाकुर पुलिस में भरती नहीं हो पाया और उसका बेटा तन मैं पुलिस में भरती नहीं होना चाहता तो आप तो ये तय है कि अगले 20-30 सालों तक इस मंदिर में कोई पूजा नहीं होने वाली हम उस जमीन के बदले उन्हें कहीं और दे देंगे उके उनसे डिटेल में बात कर लो और प्रोजेक्ट को आगे बढ़ा क्या बात है बॉस अभेशा पिटने वाला सूर्मा आपकी वज़े से पेमेंट लाने लगा एक कमपा कोला बैट जा सूर्मा क्या है वो तुमने डेटा एक्शेंज के बारे में पूछा था ना एक आया है सब बगवास है जाणी को आधार काड का डेटा बेस दिया था अभी तक मुझे पैसे नहीं दिये तुने जो डेटा दिया था वो जाणी को आनलायन ही मिल गया है कुछ खास नहीं है रे तुज़े कॉल तो आते होंगे क्रेडिट काड के लिए परसनल लोन के लिए वोले तो फुल टू टॉर्चर और तो और बिलकुल शहर से सटे हुए एकदम आधे दामों में सेकंड होम या फार्म हाउस के सपने दिखाएंगे और बॉडी पेन हो तो लड़की घरा के मसाज देगी उन्हें अपना नंबर तो सालों से धडलने से जल रहा है क्या समझति है तू अपने आपको लोन लेके तू मुझे दोड़ा रही है कस्टमर है कि सीग्रेट की भिखारी लोन चुकाने की तेरी आवकात नहीं है और उन पैसों से बॉइफ्रेंट के साथ डिसको जा रही है जब लोन पसनल है तो ब अगर कलेक्शन नहीं है तो मेरी पगार कटेगी तेरी नहीं है क्यों रो रही है वह यहीं आ रहा है ना परसनल लोन लिया है तो कुछ भी परसनल बखेगा अब डिसको जाए तो उसे क्या प्रॉबलम है हाँ आज ऐसा कुछ करेंगे कि उसकी अगली साथ पुष्ट के पैसे लेने किसी के भी घर नहीं जाएंगी है प्रिया पैपर स्प्रे लेकर रहा है ठीक है हेलो गुट एक बैच शीट भी लेकर आतू ओके और तू आयन रोड लेकर रख ए मुर्डर केस न बन जाए यह तो और आज यह तो अगिव जी कोडी भी दीना मुझसे बुरा कोई नी होगा एक है यह आल रेड़ी रेडि हो के कमें त्यार रहा है कोई दरवाजा थो खुलो यह रेया रॉसल थी जाओ के खुलती हो तूं तयार है ना इतना सट्टा क्यों है अरे बाप्री वो गेंड़ा य पताना कि गाली क्यों दी अब खुद देख लेना अपने आखों से उनकी हरकत तुम सब तयार हो ना जैसे ब्लांग किया था ओके कमें कितिनी बार कमें तू अंदर जा वो लोन का यह माई जो तो पूर स्प्रिंग कर रही है यह तो यह तो कोई और है कर रही है क्या कर रहे हैं अब क्या पपी शपी ले रहा है अम सब्सक्राइब टरकी आदमी चानता हूं तुझे मैं बोल तो हम पांचों बाहर चले जाए है क्या ओ छोटावाला आया है लड़की के छूते ही सूसु आ गई पपी मिल गया आप क्या करेगा जल्दी करना आमें निकलना भी है बाल बाल बज गया अब चीक है हाँ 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 हलो है एसी प्यारी फुल जड़ी अप उनको कहां मिलेगी लता की बेल की तरह लिपट गई हाँ रोमैंटिक डायलोग बोलने का मौका था अब उनकी आवाज ने धोका दे दिया गुल्डन चांस में सो गया यह अप उनको टेंशन क्यों हो रहा है यह अपने इ हलो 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 है नेटवर्क नहीं हमिल राग्या बाराग्या हब ठीक कि उसमी सारी मुझे लगा सूर्मा है इसलिए यह सब किया मेरी फ्रेंड के साथ बत्तमीजी की थी इसने इसलिए उसे शॉक ट्रीटमेंट देना था वेरी सॉरी हां मेरी इज़त नहीं है क्या इस收看 यह क्या सरकों आना पड़ा यानि के पूरी गलती तुम्हारी है लोन लेते हैं तो चुकाना भी तो पड़ता वही तो उसके बदले तुमने सता रहे हूअ कितनी गलट बात भुए है कैसा this कि यह अन्याय है ऐसा नहीं करना चाहिए मेरी सुन्ति कहा है यह लोग चलो सब लोग मिलके सौरी बोलो इनको लोन का माउंट ही नहीं प्रिंसपल के साथ इंट्रेस भी चुकाना पड़ेगा समझी क्या कर रही है प्लानिंग तेरी थी तो पलट गई पैसे लिए इतनी सी बा मार्केट में काम करती है उनसे मा बेन की भर भर के गालिया देलवाऊंगा समझे ना इस लड़के को क्या खूर रही है अबे बात्रूम का राज खोल दू क्या चल वे अरे गेंडे चद्दर दे तो शादी कर लेगी क्या यह माई टाइम पे भर क्या उनस, कि अभर प्था थजस खूर रहां का रित ले कई प्रक बेंगा प्रफ भाम, हम्म गत्जस खू le Voice अह समय हम क्या झा दो बल्साू अहे का एstesरkins आया है यह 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 गुली चला है कबाद में हट्टी पकड़ लिया मैंने पकड़ अफिस में क्या करने आता है बता अजरा मेरे को देग नहीं रहा हूं अवे चेयर के बजा टेबल पर बैठा हुआ तु टककन है टेबल हो यह चेयर ऑफिस के अंदर यू बस इस तीन के क्या क किसी को जाके दान दे दे जा बोलाना जा इनका स्क्रूड हीला है तो अपना जमेला चालो रख हेलो हेलो सूर्मा सर आप ठीक तो है ना अगर ठीक नहीं रहूंगा तो मेरे मसाज करोगी कान बोल रहा है क्या सर इतनी जल्दी पूल गए मुझे याब कीजे आपके फेस पर पेपल स्प्रे किसमें चड़का था अच्छा वकाली मेंच उसे तो मैं टोस्ट पे मलमल के चबाचबा के खा रहा हूं बात के बोल क्या सूर्मा जी इतने इरिस्पॉंसिबल है हेलो मेरे मैनेजर वाले डेलोग मत बोल आपको पेमेंट लेने भी नहीं आए क्या चल रहा ह अपनी फ्रेंड के पैसे जैसे मैंने चुकाए थे ना तो आपका फ्रेंड आपका काम करेगा डीलो के समझो मतलब तर को जाना है मैं इतनी खुझली आ तो खुदी जाके मिलो इसने कट्टियूं कर दिया आग तो तुमने लगा ही ली जल्दी दूलगना शिरू हो जाएग पागल हो गया तुमने अरे गयरे को मेरा नमबर तेगा तेरे पर उसका दिल अटक के आए रे हुम समझ गया यहां बैंजी टाइप लड़किया नहीं मिल रही है बटाने के वांदे हो रहा है और यहां हिरोई मिल रही है और भाव खारा है तुम है क्या करूं यार उसको द जल्दी निकल जाना पीके दो पागल हुए क्या बेटा ज्यादा टाइम मत लगाना चलो जल्दी खतम करो भूलियागा माच सर अबै तेरा दादा पुलिस में थे तो कितनी इससत मिल रही है अगर तू खुद पुलिस में चला जाए तो फ्रीक की दारू पियेंगे भाई रात को दो बज़े तक ठेके खुलवाएंगे बाट डांसर को भी नचवाएंगे नकली दारू बनाने वाले से हफ्ता उठवाएंगे और तो और जूठे केस में अंदर करनी की धमकी देदे कर बार उनर से पाईसे भी आइटे कर अपना तू जानता किया है पुलिस वालों सिखाने के लिए क्योंकि पॉब्लिक का पुलिस पर विश्वास है अगर मैं पुलिस वाला होता तो खुस्से में क्या करता बताऊं अरे क्या कर रहा है यार छोड़ना घुली मत मरना अब भागरा रुग जा लूंगी खुल जाएगी तेरी अधा तुने फिर से इंसर्ट पापा का सपना था कि मैं पुलिस में भरती होकर खांदान का नाम रौशन करूं लेकिन अगर मैं वहां गया ना तो पुलिस का नाम भी मिट्टी में मिल जाएगा अटो से चलता है इसा मत करता न मेरी बात को मान ले विटा ये जो तु कर रहा है गलत है विटा समझ के या क्या कहना चाहती है फूटनाइट दादी लगा की तु लगती है सुन्दर मेरे दिल के अंदर उचलता है बंदर आ गया क्या बात है मेरे दिल के अंदर उचलता देखो पंदर पखवास हुआ दुछ पर ठक गंदाद मेरी सुनापन का टाका विड़ गया वो कैसे वो क्या ना एक छोक्री ने लोन लिया ता फिर पिटवा दिया यह माई के बदले अपना दिल दे वैठी कोई मस्त गिप बताना या प्रूस शकल वाले तो गोल में टोल भालू है अरे मतलब टैडी बैर टैडी बैर सही है अच्छा देने के बाद मैं क्या करूँ बता या चुपचा पीजा हां परता भी नहीं है तो आइडिया रोकते रखना शागुन कर नारियल फोड़ता हूं मेरे पब्लिक में बेचार करें का उन्य ठीक्ट को या निता या ना तो लोन चुकाती है ना ही एंडेने को तायार होती है मांगो तो काली देती है अब गाली के बदले गाली नहीं दे सकता या प्रेग्नेंट है और मुझे आज मून नहीं खराब करवाना पुलिस फैमिली का रोब दिखा के तू यह लोन क्लियर करवा दे शाम को इससे पिक कर लोंगा डार्लिंग वेट कर रही है एड्रस तो बदा विगनेश से पूछ ले है और सेटल्मेंट लेटर नहीं है इसमें तोते की तरह अमाउन प्रिपीट मत करो मैंने पहले ही बताया था कि मेरे हिसाफ से शेलाक है वो मैं पे कर सकती हूँ अगर तुम लोग राजी हो तो सेटल्मेंट लेकर आओ अब जाओ यहांसे पानी पिला सकती है अगर रातराज नहों तो प्लीज अब अब यह आपके लिए पीजी पीलो पहन रिलाक्स हो गई देखिए उससा खराब चीज है खासकर प्रेगनेंट लेडिस के लिए बच्चे को नुकसान पहुट सकता है ऐसे सब बुजर्ग कहते है इतनी खासी हो रहे थी इसलिए आपके लिए पानी मंगवा लिया अब आप जाओ एक मिनिट बेहन मुझे लगता आपका घुस्सा जायज है जब खुद की कोई खलत ही ना हो तो घुस्सा तो आए गई आपकी फाइल्स आज ही मुझे सॉरी मैं टेक्निकल चीज़े बताने लगा वैसे मैं इस केस के बारे में कोई जानता नहीं हूँ मैं बैंक और आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर देना चाहता हूँ मेरे हस्बन ने लोन लिया था और उनकी डेद के बाद मैंने ड्यू पे किया था मेरे हिसाब से तो छे लाख ही बाकी है पर बैंक वाले टर्म्स अंड कंडिशन्स का हवाला देकर सोला लाख मांग रहे हैं एक होम लोन के बदले यो लोग दो घर का पैसा वसूल करेंगी क्या ये तो नहीं आए नहीं है लोन क्या लिया इन्होंने तो अपना हुलाम ही बना लिया है कितना लूटेंगी ये पबलिक को एक पैसे एक्स्ट्रा नहीं दूंगी कोट में भी जाना पड़ा तो जाओंग देखो हस्बेंट की डेथ के बाद वाइफ से पैसे लेना घलत तो है लेकिन ये बैंक्स और कलेक्शन एजेंसी आर बिया रूल्स फॉलो नहीं करती है एक्शली इस तरह के लोन पे इंशॉरंस होता ही है लेकिन ये बात कस्टमर को एजेंसी और बैंक्स जादा तर बताते सब्सक्राइब को अपनी सारी डीटेल्स दे दीचे वह समाह लेगा है चलता हूं एक मिनिट है वह बैंस अस्ते में इप्टा रही हो आज तक यहां जितने भी लोग आए ऐसे बरताव करते थे जैसे में कोई क्रिमिनल हूँ अब पहले हूँ जिसने मेरी बात ध्यान से सु आज आपने जो मेरी मदद की है उससे अब मुझे अच्छा लग रहा है सच का हूँ तो अब जीने के लिए मेरा ये बच्चा है और अपने हस्बंड की यादे हैं दस अनात पच्चों को गोद लेना चाहती हूँ और इस बड़े से घर में छूट असा ट्रस्क चलाओंगी ये मेरे हस्बंड का सपना था और यही अब मेरे जीने का मकसद भी है जल्दी इसे सच करोंगी दस पंद्रा बच्चों की माहा बनोंगी और टीचर भी एक बड़ी फैमिली होगी तब हम सबसे मिलने आना भाया हलो अधिया हमारा मंदिर है तोड़ने की पर्मिशन किस ने दी तर मंदिर तो आपका ही है पर जमीन सरकारी है हमें किसी की पर्मिशन नहीं चाहिए यहां पिछले सौ सालों से पूजा होती आ रही है ऐसे कैसे तोड़ सकते हैं आप देखिए हमने पूरा सर्वे कर लिया है कभ नहीं होती पूजा ना होने की वज़े से अब यहां पर आने जाने की किसी की कोई वज़ा नहीं है इसलिए सरकार ने अब यह डिसाइड किया है कि यह जमीन पब्लिक के काम में आईगी हमें हमारा काम करना है मंदिर से किसे तकलीफ है लोगों की हितों की रक्षा करना सरका काम है जानते हैं यह कौन है यहां सरकार बनने से पहले यही गाउं की रक्षा करते थे आज तक लोग इन्हें भगवान बान के इनका फूजा करते हैं इनके बाद इनकी हर पीड़ी का नवजवान पुलिसमन के लोगों को मदद करते रहे गलत इरादे से कोई बदमाश गाउ के दुमदबा के भाग जाते हैं यकी नहीं आता ना अरे भाई साब मैं दावे से कह सकती हूं यहां सालों से एक भी जुर्म नहीं हुआ जो बाकी काउ में हो रहा है यह सब इस मंदिर की वज़े से हैं इससे हटाने आये हो ना मेरी लाश से गुजर कर इसे तोड़ना पड हमें अरेस्ट करके तो दिखाओ सैर हम अपने हग की बात कर रहे हैं थोड़ा काईदे से बात कीजिए बात करके टाइम वेस्ट करो पोर्स को आर्डर दो और भगाओ इनको यहां से चार्ज पुर्टी को हात लगाना कि अब हमारी मावशन को नहीं आटाने दूंगी तो होते को डोटेवाले मतले बाटीमी अब जा फिर फिर से पुजा शुरू होगी यह मेरा तुम्से मुद्कान है कि अपले सकते हैं कि अम्सब्कान हेखिए довेगhui पिसम्सब्छान है झाल्प। मैं पुलिस में बढ़ती हूँगा तनमे वो मैं आप से बात करना चाहती थी यह मुझे आवाइड क्यों कर रहा है अरे तुम्हें आवाइड शेवाइड नहीं कर रहा है जब भी अपना भाई हैपी सैड अग्री असेंटी हो जाता है न गले की स्पीकर से लड़की के आवाज निकलती है इसलिए पास आने से डर रहा है पर तुम पर पूरी तरह जोकर सामने नहीं होता है तुम्हें ही देखकर इमोशनल अचार हो रहा है इस पर है अलो है यह चला चला तुम मेरे लिए काम करता या फिर इसके लिए गाड़ी को ठीक इसके सामने क्यों रोका अब इसकी गंदी शकल देख के उतरूं क्या तल गाड़ी थोड़ी आगे ले सर्वाट अटेंशन एसाई के लिए सेलेक्टेट का इस फिजिकल कैम्प में वेलकम है पेरेंट्स यही वेट करें कैंडिडेट्स अपने सर्ट्वेकेट्स लेके अंदर जा सकते हैं यही इस रेंज के डियाइजी हैं इनका नाम तिलक राज है सेलेक्टेट्स यही करेंगे सर्ट एसाई सेलेक्ट्शन वन ट्वट्वेट्टी कैंडिडेट्स रेड़ी सर्ट शुरू कर ओ शॉट लिस्ट करके लिस्ट मुझे भेजना मैं खुछ चेक करूगा सर्ट वेरिफिकेशन हो चुके हैं फिजिकल सेशन शुरू कर दे हैं आप बोलो शूर करने के लिए रेड़ी प्रसीड ओनेवाग केट सेट एक्सिलेंट सर्थ उस कैंडिडेट ने 11 सेकंड्स में रेस पूरी कर दी वैसे आपका रिकॉर्ड 11.2 सेकंड्स का है ना सर् क्या बख रहे हो तुम हाँ सर्थ आपका रिकॉर्ड तोड़ दिया उसने वह छे फीट क्रोस कर लिया हाँ स्टार्ट क्या बात है 7.2 सर्थ सर्थ 7.2 सर्थ नया रिकॉर्ड है वेरी गुड हाँ सर्थ सर्थ आपने कहा आपका रिकॉर्ड कोई नहीं तोड़ सकता उसने तोड़ दिया सर्थ गॉलिस का नाम रोशन करेगा ये जो जो कैंडिडेट्स सलेक्ट हुए है उन्हें इस महीने की तीस तारिक तक एसमेस और फिर पोस्टर लेटर के दुआरा सूचित किया जाएगा अब जा सकते हैं आप लोग एक्स्क्यूज मी सर् वल दन मिस्टर तन्माई बहुत अच्छा कि आधू इतना टैलेंटिटीट देखने को मिला एंक्या अल था बेस्ट ट्रेडिंग में मिलते हैं जी सर्थ एक्ट थाप ए आ आ थू हम्-hm सर् कौन से ड्रग्स लेता तू ड्रग्स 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 निकोटेन एक्सिकोटेन और या फेर डिमॉक्सिन जैसा कुछ सर्में ड्रग्स रक्स कुछ यूज नहीं करता हम बहस कर रहा मुझसे सॉरी सर्पर साच तो बोलूंगा ना दोले शोले बना लियां तो क्या मेरा रिकॉर्ड तोड़ेगा जानता है मैं कौन हूँ कंप्लीट स्पोर्समैन भाई सब छू के देख अरे बोला ना चू अरे पकड़ना कुछ से पच्चिस साल मैं बढ़ा हूँ कैसे किया यह चा मैं नहीं जानता औरती चिडिया के पर गिन लेता हूं मैं है मेरा रिकॉर्ड तोड़ना नामुम्ख्टिन है चलबता कौन से ड्रग्स लेता है कि बोलना कौन सा ड्रग लेता है वर तुम कौन हो भाई तुम इसे ड्रग्स अप्लाई करते हो क्या सर मैं इसका पूर क्या रहा है मुठे बेटा शान्त रहो बेटा अपने गुस्से पर काबू रखो अब अचानक चुप क्यों हो गया मतलब तो ड्रग्स बेचता है राज चुप आने को कह रहा है सर यह ड्रग्स वगेरा मैं नहीं करता क्या कहा फिर से बोल अरे बोलना सुरी सर अचानक लीडिस की भरती अगले महिने होने वाली है गलत जगह पर आ गई हो यहां आके भूल की और उपर से मेरे ही ग्राउंड पर मेरा रिकॉर्ड टोने की हिम्मत दिखा है और मुझसे बहस भी कर रहा है तफ़ा हो जाए यहां से आफिसर तो क्या वाश्मेंड भी नहीं बन सकता तो कराऊ पर क्या गूर रहा है नाम पैसा शौरत कमा के यहां शान से खड़ा है और अब उनका बैन बच गया है इतना टैलेंट होने के बावजुद लोगों के सामने खड़ा नहीं हो पा रहा है दिल रोता है मेरा सब बोलते हैं कि उपर वाला सब का खयाल रखता है पर तू खड़ से बचता फिरता हूं पर आपने इंसेट कर रादी हर टेस्ट में हीरो था पर यहावास फुस्स तवाशा बनके रह गया है हसने तो सबको इतिहास रचने के लिए मुश्किलें सहनी पड़ते हैं लाइफ में चुनौती ना मिले तो काम्यावी को क्या मजा आप टेंशन मतल मैं लौटूंगा ऑफिसर बन के लौटूंगा तब तक भाए पुलिस में आवास को लेकर कोई रूल्स नहीं है जिससे कानूनी तोर पर कोई तुम्हें रिजक्ट कर सके यूनो पुलिस में बहुत सारे ओफिसर्स हैं जिनकी आवास पतली है अब डियस्पी किशन को ही देख लो जिनका हाली में ट्रांसफर हुआ था पबलिक में कुछ यहां पोस्टेड है बात ऐसी है रिटर्न और फिजिकल टेस्ट के रिजर्ट्स एसर भी हम भेजेंगे इन में से बेस्ट कैंडिडेट को सेलेक्ट करना तैयारी के ओडर मतलब ट्रेनिंग ओडर इशू करना ये सब रेंज का काम है एक बार इसका ट्रेनिंग ओडर साइन ह हो जाए तो आफिसर बनना पक्का है इसके करेक्टर पर सवाल उठाके वह इसे रिजक्ट कर सकता है बहुत ही घडिया आदमी है हर शहर में इलीगल प्रॉपर्टीज है मिनिस्टर से पहचान है और इस बात का उसे बहुत गमंड है पोस्टिंग के लिए उसी मिनिस्टर से हाँ बिल्कुल सर ठीक है ज्यादा तर बाप लोग बच्चों की जरूरते नहीं समझते कुछ लखी बच्चे अपने बाप को क्या चाहिए वो सीधा सीधा बता देते हैं मेरे बेटी की प्रॉबलम मैं जानता हूं मैं समझता हूं वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रह है और मैं उसकी मदद नहीं कर पा रहा है कि आवाज से पुलिस का कोई लेना देना नहीं है इसलिए अब भी मुझे उम्मीद है पापा को बोलो टेंशन ना ले ठीक है मैं समाल दूंग है अब यह जो अब बश्याइब कि अब यह जो पोड़त है एक अच्छे चलता है तो कि अब चिंता मत किजिए तुम हो तुम्हें लड़का समझके बात करो या लड़की समझके सर कुछ कहना था आप से क्या बोल सर उस दिन क्या मैंने आज तक कभी कोई ड्रग्स नहीं लिए आप चाहे तो मेरा मेडेकल टेस्ट ले सकते हैं बस जब मैं ज्यादा मैं इमोशनल हो जाता हूं तो मेरी आवाज लड़कियों जैसी हो जाती है पाबा को आपने बुरा भला का तो आम सॉरी सर लड़के ज्यादा इमोशनल मत बन फिर से लड़की बन जाएगा जैसे ही मेरा रिकॉर्ड टोड़ा तेरा पुलिस करियर खाथम इसलिए तुछ पर का इल्जाम लगाया पर तरी मधूरावा सुनके छोड़ दिया और ऑफिसर के साथ मिस्पेहेव करने का कारण बता के तुझे रिज्यक्त कर दिया सर्प सर्प पुलिस किसी के लिए सिर्फ नौकरी हो सकती है लेकिन मेरे लिए नहीं हमारी फैमिली में पुलिस का अगर मेर कि रिजक्षन का डर था इसलिए गया था अरे कोई ज्याती दुश्मनी थोड़ी है उसके साथ बस मैंने उसका रिकॉर्ड क्या तोड़ दिया बदला लिग रहा है मुझ से एक तो है भी सीनियर ओफिसर कोई छोटा मोटा हवल्दार नहीं है और मेरी किसमत खराब कि उसकी रिकॉर्ड को प्रूफ बनाके केस कर दूँगा उस पर आवास का मुद्दा बनाके मेरे केरेक्टर पर अगर सवाल उठाया तो कुछ नहीं कर पाऊंगा इसलिए उससे अपनी प्राब्लम समझाने किया था पर उसने मुझे ही सुना दिया उसकी पूरी हिस्ट्री तो तू जान चुका है तो फिर मुझसे उसके सोशल मीडिया के डेटाबस लाने को क्यों का यहले पकट सोचा तो प्यार से बात समाझ चाहेगी और वो मुझसे पंगा लेना चाहता है अब उसकी सारी अकड़ निकालूंगा इसकी मदद से मेरी बात गौर से सुन अगर तुझे पुलिस के जाब नहीं मिली तो दुखी होने की सरूत नहीं है एक सुपर सिंगर शो है मेरे भाई अगर तु फीमेल वाइस में कायेगा ना तो फ्रैन पिनाले तक जाएगा पिर सिंगापूर मलेशिया टू बीच के फ्लैट यह सारी अगर नाम में मिलेंगे तुझे तुझे वहां ट्राइग कर हाई आंटी आई आई आईये मेरा नाम सत्पाल सिंग है मैं गव्मेंट हाई स्कूल में हेड मास्कर हूं यह मेरी वाइफ अनुराधा और यह मेरी बेटी निवेधा माइक्रो बायालोजी में एमेस करने के पर आते हैं हम अपनी निवेधा के लिए लड़का ढूंड रहे हैं इसने आपके बेटे के बारे में बताया हमें कोई आतराज नहीं है बस आपकी मर्जी जाननी थी हमारी बेटी बहुत ही सराल और शांत सो अभाव की है मतलब कहना चाहिए कि एकदम छूई मूई सी है जानती हूं अपनी आखों से देखा है जितना आपने बताया उससे ज्यादा शांत है ये मैं अपने बेटे से बात करूँगा इस वक्त उसके हालात जरा ठीक नहीं है हाँ जानता हूं मैं निवेधा ने बताया मुझे बुज़र्गों ने कहा है कि घर में अगर अच्छे क अगर तुम प्यार का इजहार कर देते तो मैं अपने पेरंस को लेकर क्यों आती हमेशा मुझे अवाइड करने की कोशिच में रहते हो बात समझो ये प्यार मेरे लिए नहीं बना तो मेरे बार में कुछ नहीं जानते सब पता है मुझे तुम्हारे फ्रेंड ने बताया ये ऐसे ही अवाइड नहीं करते मुझे देखके नववस हो जाते हो और दिल में घंटी सी बजने लगती है बस इसी लिए सच सच बता मुझसे प्यार नहीं करते है कुछ बताओंगे भी या बोलो ना आज और अभी हुआ है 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 अलो यह अलो यह अगल बोली है फिजिकल टेस्ट के सर्टिविकेट लेके जल्दी से जल्दी मेरे पास पहुच जो क्या हुआ पहले आओ तो से अर्वार अर्वार अंकल अंकल है अधानि इस तरफ हो अभराइब आए आप यहां क्या कर रहें आज यहीं ड्यूटी यह जंगल में रेलवे ट्रैक के पास एक डेड बॉड़ी मिली यह रिबोर्स के मुझवा है रिटाइड आईजी से मिलवाया था ना कल दिल ली जा रहे हैं तुम्हारे डिटेल्स पंगवाया है तुम्हें डिरेक्टों नहीं देदेता हैं मुझसे ही बात करना चाहते हैं जाएगे तब तक इस डेड बॉड़ी पर नजर रखो किसी और पे ट्रस्ट नहीं कर सकता काइदे से जाना तो नहीं चाहिए लेकिन मैं आधे घंटे में वापस आज़ा अंकल अंकल मुझे छोड़के मज जाओ मैं अंकल सुनो ना मुझ पर गुस्ता बाद में कर लेना ब ये ये पर शुड़ कर लेकिन में कर रह lay तो आज़े ले में कर म किर खो आप से उनरे ड्रश कर ईंरे एखो वाहा वहार प्रोफ। लुजए लुजए ऑे कख तो अन्या में तो हुआ कौन है किसके जाद खेल रही है ज़्यादा नाटक नहीं कि पाफ्ट्रेश ढग दिया है अब तु शान्ती रख ज़्यादा कि वह अ, कि पाफ्ट। कि कि अप्रखत रही है कि अुए कि वह उ हुआ कि तुए तुए पर अआ नआ दो, औ मैं गआ गख गख गगख गख हुआ ! नँ है? किस ते बहुत किया को झे? अंकल ए अंकल क्या किया मैं जगोतों के बीच चोड़कर अच्छा नहीं किया मैरे कुनका क्या कुन Sorry कंड़ कहा नहीं कहा नहीं कहा नहीं आजा जे खूला कर जोगे एक नाज़ान से अज़ खारा इजामा एक को अज़िए एक नाज़ा एक उना हां अज़ एक पर एक उले एक उले हैं तो धुँ तुँ ठी हOh आज़ बसुआ पराद छो तो लाद जो बसु लाद भराद कि अलाद को जगरा प्राद को भर जग सकतरा है को कहां तक भागोगे आप एक इनसान हूँ वहाँ पर एक भूत है भूत नहीं होते डर ही भूत है जब तक डर है भूत रहेंगे आओ कि अच्छछ तुम हो सर वहां कोई और भी है मैं कैसे डराऊंगी यह उसे आप टेंशन मतलो इस बार नहीं तो अगली बार सही यहां हर महिने दो तीन मौते होती है किसी भी तरह से उसे ठीक करेंगे सुनिए अब मुझे निकलना है कल सुभा का मेरा कॉल टाइम है पेमेंट जल्दी दे दीजिए न बादा कोई आए तो सामना कर शान से आंकों में आंखे डाल के डर को बगाओ शान से दिल को शेर बना दुश्मन बन जाएगा चुवा धर को मारो हिम्मत नहारो जीत तुमारी होगी भै तेरा शत्रू है भै ही तेरा पतन है हिम्मत तेरा मित्र है वीरता तेरी पहचान है डर को आंक दिखाओ डर की कमर तोड़ दो रोसा कर भगवान पे डर पे हार कर अंदर के सोई आपमबल को जगाओ और फैसर की पाओ गायरता एक श्राप है एक रोग है अभिशाप है सोई हुई शक्ति को जगाओ मन में एहंकार हो ज्यान का अभाव है तेरे दिल का डर तुझ पे ही हावी है शक्तिमान बनो हिम्मत जगाओ अधा कोई आय तो सामना कर शान से आखो में आखे डाल के डर को बगाओ शान से दिल को शेर बना दुष्मन बन जाएगा चुवा डर को मारो हिम्मत नहारो जीत तुमारी होगी मैं तुमारे दिल में हमेशा रहूंगा तनमे ए तनमे तनमे यह क्या तुम्हें बॉडडी का ध्यान रखने को कहा है है क्लियरेंस टीम आगई है तुम जाओ यहां कैसे पोचा मेरे साथ ही क्या हुआ है कुछ समझ में यह रहा है सार हम क्या हमारा है अलागा पड़ता है हां सर दस-पंद्रा पच्चों की माँ बनोंगी और टीचर भी एक बड़ी फैमिली होगी तब हम सबसे मिलने आना भाईया हां वाई क्या लगता है तुझे सर हेट पे सीवेर इंजूरी है लगता है ट्वेंस से टकरा कर यहां गिरी है और मैं क्या कोई इंफर्मेशन निकाली तुने उस लड़की का कोई नहीं था सर अकेली रहती थी देखो अगर यह मर्डर होता तो चहरा बिगड़ गया होता इसका क्यों ठीक बोला ना मैंने साही बोला सर मतलब कि यह स्यूसाइड है सर स्यूसाइड नहीं है सर इन अच्छी तरह जानता था बहुत कॉंफिडेंट लड़की थी क्या बख्वास कर रहा है कौन है सारी सर तु चुप नहीं रह सकता ऐसा कर बाड़ी को पोस्टमाटम के लिए बेज़ते और अगर कोई बाड़ी को क यहां पोलिस की कारवाई में कोई दखल नहीं दे सकता समझ के लिए मेरा भी एसाई के लिए सेलेक्शन हो चुका है पोस्टिंग के लिए बेट कर रहा है अच्छा तो यह बात है ड्यूटी जाइन करने अपने साब से इन्विस्टिकेशन करना फिजूल में हमको तंग मत क अपने पती के आखरी निशानी को कोई इस तरह मार नहीं सकता है कहीं पर कुछ तो गलत हो रहा है तो तुम जाकर सच का पता लगाओ मेरे हिसाब से तुम पुलिस वाले हो मुझसे जो मदद चाहिए मैं करूँगा झाहिए मैं जाकर मेरे हो रहा है तुम जाखरी जाकर में पता लगाओ कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि एसी डॉल्स में बिंदी तो नहीं होती है करें यह ब्लड तो नहीं है इसके डीडेश्स दे सकती हूं जाए लाब में टेस्टिंग के लिए कम से कम पॉइंट फाइमल चाहिए होगा फॉरिंसिक लाब में यह काम हो सकता है मेरी फ्रेंड है वहां मिल ट्राय और बेस्ट तर्में है यह लो उस लेडी के मोबाईल के पिछले एक महिने की कॉल रिस्ट रह ज्यादा तर कॉल्स एक ही अब दिस नंबर बट पर अलो अनिता बोल रही हूं अनिता वो प्रॉपर्टी लोन अहां अनिता जी कैसी है एक गुड निउस है क्या है होम लोन पी आजी एनोसी लेटर मिला है ओ थैंक यू वेरी मच तनमें यह आप्स्ट वेल्कुमेंट्स भी मिल गये हैं अरे वाइव कि सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई जैसे मैंने सोचा था इस घर को ट्रस्ट बनाऊंगी इनोग्रेशन के लिए तुम्हें ही आना होगा जब घर के डॉक्यूमेंट्स मिल गए थे फिर वकील ने उससे इतने कॉल क्यों किया हुआ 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 है यार यह बार बार आप इस नंबर पर संपर करना था रहे हैं वो भैस्ट य। औरी देनमबर य। यूह दाइपए इस्षुचे आफ सर आप बिल्को टेंशन मत लीजिए मैंने सारे एविडेंस ओफिस से गायब कर दी है अब किसी से डरने की दरोत नहीं है जब तक मामला सुलट नहीं जाता मैं अंडर्ग्राउंड हो जाओंगा इसके लिए मैंने फोन किया था अरे वही प्रॉपटी लोन वाली और भागोंत पी क्या है क्या मैं उसे क्यूं वारूंगा जो तनमे, तु मेरा दोस्त हो के भी शक कर रहा है, और क्या, मेरा कॉल देखते तुने फोन स्विच आफ कर दिया, शक नहीं होगा, अरे यार, मैं बेनामी प्रॉपटी के केस के विज़े से भाग रहा था, इसका उस लेडी से कोई कनेक्शन नहीं है, मेरी बात सुन, मैं अनिता होगा, भाई, चाय कुल्फी बन जाएगी, उसने तो खादा पूरा पैसा नहीं चुकाईगी, अरे यार, उसका रिकावरी एजंडा यहीं पे आने वाला है, थोड़ा सबर रख यार, आपका उठानाम, यह खालो, हेलो, हेलो, तुम्हारे दिये ब्लड सैंपल की रिपोर् अ, उसके लिए यहां आना होगा, फोन पे बता दो ना क्या लिखा उसमें, पहले यहां आओ, फिर बताओंगी, मेरा ना मुश्किले बता दो ना, तो फिर, एक हाथ दो, एक हाथ लो, क्या मतलब कुछ समझा नहीं, कैसी समझाओं, है, इस बात को तुम सीरिसली नही ले र वो human blood है, be positive group, forensic report की अपनी कुछ limitations है, इसलिए, blood के hda1 और dna profiling टेस्ट करवाए, वो खून एक pregnant lady का ही है, घर पे उसका blood है, ट्रैक पे body, यह कैसे possible है, बहुत confusing है, हाई शुर्मा, हाई, इतना लेट का एक हाय रहे तो, अच्छा, मिल, यही है recovery agent, तुम उससे बैसे लेने हाँ, हाँ, अनिता जी के client से पैसे लेने में ही गया था, एक पैसा भी बाके निये, सारा वसूल लिया मैंने, उसके बदले, बड़ा incentive भी मिला, बाइक भी ले ली मैंने, लास्ट राइम, किस नमबर से कॉल किया था उसने, इतना बड़ा amount हाथ में आने के बाद, मस्त दार रूपिया, थैंक्स करने के लिए उनको कॉल किया, तो बहुत खरी-कोटी सुनाए उन्होंने, तंग आके उसी वक्त नमबर डिलिट कर दिया, जै कहां घर से लिया था तुन्हें, नहीं, वो होटेल है सुन्दरा, वहाँ से, पता होता कि ट्रीट मिलेगी तो खाके नहीं कोई नहीं अट्जस्ट तर लूँगा, अच्छा एक प्लेट उत्तपम लाना प्लीज, तो भी कुछ खाले, तो प्रोग्राम शुरू करें, हम्-हम, है, यहाँ आइपोन रखा ता जिसने भी उठाया, तुरत लागे दे दे मुझे, तो मजबूरी में मुझे यहाँ पोलि कईये सर, यूए से लेके आया था क्या लाया था आइपोन, हाथ साफ करने किया वह इधर से साफ इसे लोग नहीं है, यहाँ रेज रेश्टोरेंट में नौन बेज कहां से मिलेगा भाई, अब्या अगर गालत बोल रहा हूं तो सच कहा बोल तो तो सच कहा बोलेगा, तो मारी कहा था, अब यह भी नीट का एक्जाम दिया है, मेरी भी नीट पीने की आदत है, मैं बताओं क्या, तुम दोनों सेंडी लगा रहे हो, तो बैंट बचा देगा, बेवड़े पे कौन यकिन करेगा, सर आ प्लीज आए यहाँ जमाना खराब आगे, कोई यकिन ही नहीं क जूम कर थोड़ा, सर, जूम करके देख लिए, सर, आपका फोन टेबल पर तो नहीं दिख रहा, पोन को कवर कर दिया, खानगानी चोर लगता है, अरे सर, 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 पोलिस को फोन मत कीजे, मैं मैं मैनेजर को बला के लाता हूं, जो, जो, काईसा अन पॉड़े कालकुलेटर को फोन समझ लिया, चल, हम अपना काम करते हैं, का डेट बोला थोसन, 26 दारेट, देख वो रहा हमारा बंदा, यह यह वो आरत, शादी अनिता जी, सही बोल रहा है, वही है, यार इस एंगल से तो फेसे नहीं दिख रहा, दूसरा कैमरा लगा, यह क्या, एरर, एरर छोड़, सुन, जो लड़की अंदर गई, वो बहार आएगी वियान, तो दिख जाएगी, अरे, जेरा नहीं देख पाए, क्या हुआ, अब क्या कर रहा है, अरे यह तो वो नहीं है, कोई और लड़की है, अगीता का पेंडिंग लोन, कोई और चुकाने जाता है, और डॉक्यूमेंट्स रिलीज करवाता है, डॉक्यूमेंट्स के मिलते ही, अगले दिन उसकी मौत हो जाती है, यह स्यूसाइट बिलकुल नहीं हो सकता, लोन चुकाने वाले नहीं मार डाला उसे, यह तेरे जैसे किसी कलेक्शेन एजेंट ने, एक बात बदा किस-किस ने लोन लिया है, कौन उसे चुका पा रहा है, कौन नहीं चुका पा रहा है, यह सारी इंफोमेशन या तो बैंक के पास होती है, यह कलेक्शेन एजेंसी के पास, तीसरे आदमी को कैसे बता चलेगा डेटा एक्सचेंज एक छोटे से प्रॉफिट के लिए बैंक कस्टमर्स की सारी सीक्रेट डीटेल्स घलत लोगों को बेशते हो भूल गया इस डेटा एक्सचेंज के चक्कर में उस चाई की दुकान पे एक कटिंग चाई की खाते डेटा देने को कौन तयार था सेंजी उसने सिर्फ पूछा पर पेपर्स खरीदने वाला कोई और है कौन था वो जानी बिल्कुछ सही वही वो आदमी है जो कर्जदारों का फाइदा उठा रहा है हाई जोनी इस बर किसकी इंफरमेशन चाहिए इस पर तो मेरा नाम लिखा है हाँ जोनी तुझे ही ढूंड रहा हूं यह क्या मेरे भाई बोल के मारना था ना नाजुक नाक है देख अड़ी तूट गई चलो बताओ तुम्हें मुझसे क्या इंफरमेशन चाहिए बिल गेट का लोन अमाउंड बताओं या तुम्हें लोन दिलवाओं इस प्रॉपटी लोन की इंफरमेशन तुने किस किस को दिये ब्रो प्राइवेट डिटेक्टिव एजेंसीज पुलिस डिपार्टमेंट यह सारी की सारी एजेंसीज मुझे फेस्बुक के ट्विटर के लोगों के सोशल मीडिया अकाउंट हैक करने के लिए बोलते हैं लेकिन बैंकिंग और टेलीकॉम के डेटाबेस खरीदने वाले ना तो किसी का नाम पूछते हैं और ना ही किसी का एड्रेस ब्रो क्या तुम्हें एक चीज बता हैं लोगों के पर्सनल डीटेल्स आजकल बड़ा बिजनिस हो गया है एक खास बात प्रॉपर्टी लोन्स का इंफोर्मेशन लेने वाले बैंक्स, फाइनेशियल कंपनीज, बड़े-बड़े स्टेट एजेंसीज, बिल्डर्स, लैंड ब्रोकर्स, सबकी अलग रिक्वाइमेंट्स हैं ये लोग मुझसे डारेक इंफोर्मेशन बाई नहीं करते, क्योंकि ये डेटा एक्सचेंज कहीं लीगल है तो कहीं इलीगल है मुझे तो सिर्फ पैसे चाहिए, उसके बदले में मैं उन्हें पूरी डीटेल्स दे देता हूँ जो लोन की लिस्ट मैंने उन्हें दी थी, वही सेम लिस्ट मैं तुम्हें भी दे रहा हूँ इन में से तुम अपने मतलब की चीज़ खुदी डून लो अच्छा भाई सुनो तो, तुम्हारे एक मुक्के से मैं समझ गया कि किसे भले काम के लिए सब कर रहे हो बस एक छोड़ी सी रिक्वेस्ट है, मेरा नाम और मेरा एड्रेस कभी किसी को मत बताना, प्लीज आप कौन हो? मैं इसका भाई हूँ क्या काम है? मेरे घर की पेपर्स? आपके आप में कैसे? आपका घर लोन पे था ना, हमने उसे चुका दिया, इसलिए आज के बाद से ये घर हमारा है ये क्या? मेरे साइन के बिना बैंक ने पेपर कैसे रिलीस किये? बैंक पे केस करूँगा मैं केस शॉक से कर दीजेगा पर पहले इस पे साइन कीचे इस बुड्डे बुड्या ने तो नाक में दम करके रखा है छी तो फर्जी है क्यों बैं तुझे क्या लगा मैं अकेला हूँ इस घर में इसी वक्त यहां से निकल जाओ वरना मैं पुलीस को बुलाओंगा कौन है आप इतना चिल्ला क्यों रहे हो कर दो इस जोड़े है और पर साइन कर यह जोड़े है मैं कहीं भी साइन कर रहे के लिए दियार उसे चौड़े है साइन कर हलो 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 मिस्टर दूबिय हाँ बोलिए आपके प्रॉपटी लोन के रिगार्डिंग डीबियल बैंक से पूर रहा हूँ वो लोन का माउंट तो मैंने कब का चुका दिया है ओ ओके ओके सर थैंक्यू लोन चुका दिया है डॉक्यमेंट्स भी ले रही है यानि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इसे गरीन से माग कर देता हूँ हेलो मिस्टर पांड़ आपने लोन लिया था हाँ वो लोन तो मैं कब का पे कर चुका हूँ और बैंक ने सब कुछ क्लोज भी कर दिया है ओ ओ ओके थैंक्यू से अब बोल रहा हूँ आपने प्रॉपटी लोन लिया है ना मैं रेगुलरली पे करता हूँ सर मेरा एमाई इस बैंक में है मतलब इन प्रोसेस है तो इसको ब्लू से माग करता है यह नंबर सेवा में नहीं है क्रिप्या नंबर की चांच करें लोन क्लोज है और प्रॉपटी ओनर नौट रीचिबल है मतलब लफडा रेड मार्क है अलो वो तो यहां नहीं रहती है आपके लोन जो जो पो तीन महीने बाले मर गए है अचे नहींने हमें पता नहीं है प्रॉपटी ओन नहीं है वो तो अब मिन हूँ होगे कित्र बार भ नमबर यह दाइट इस्विश्टाफ एक बुसर्व दंपती दामुदरण और मालिनी की रॉपकल बेदाथ को मौत हो गई उनके बच्चे कई सानों से विदेश में थे एसा बताया जा रहा है कि अगेले बंच से दंगाने की वज़े सी उन्होंने आत्महत्या कर दी सूत्रों के अनुसार उन्होंने अपने अंतिक सिस्कार के लिए पैसे बचा कर रखे थे और लाश के साथ फुलिस को दामोदरन के लिखी एक सूसाइड नोट भी मिली है पडूस्यों को इस घटना की भानत तत नहीं लगी एक डिलिबरी बॉइ ने फुलिस को इस घटना की इतला दी पुलिस से पूच्टाज करने के बाद दूनोट भॉडिस को पूस्पासर के लिए फेट दिया है ट्राइन बीट के ब्रेकिंग लिए हमारे साथ चुड़े रहे दामोदरन की टेथ हो गई फोन स्विश्ट ओफ है रेड मार्क अनिता भी नहीं रही उसका भी फोन सुचाफता फिर से रेड मार्क तो फिर बाकी रेड मार्क्स भी अनिता पाल इस स्विश्ट सुचाफते राड को भी कि बाकी टत्सी राड के बाकी मार्क्स अनिता रीड मार्क्स यसका बवज़ने ठाट बच्चाफते राट कि बाकी मार्क्स मिस्टर रभी मोहन इस बिल्डिंग के उनर है उनकी डेथ तो एक एक्सिडेंट पे हो गई इस बिल्डिंग को किसी और ने खरी लिया है मिस्टर पांडेप उसकी बारे में आपने लोन कब भरा था रोगा है जितने भी नाम पे लाल माक है उन सब की प्रॉपटी स्पेश दी गई है और प्रॉपटी के सारे उनरस मर चुके हैं और अब वो प्रॉपटी जिन लोगों के नाम पर है वो सब अलग लग लोग हैं अब मैं पढ़के सुनाते हूं पिछले कुछ सालों से कई शहरों में भारी तबाही आई है 12 में 2007 को आकाश साइक्लोन आया था समंदर से 15 में को शुरू हुआ था नीशा साइक्लोन भारत और श्री लंका के बीच घूमता रहा आकाश नीशा नीशा इससे काफी लोगों को परिशानी हुई और नुक्सान भी हुआ सभी बिल्डिंग के नाम साइक्लोन पर अधारत है इसका मतलब इसे बनाने वाला कोई एक ही बिल्डर होगा हुआ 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 है मेरा शक्सा है निकला सारी बिल्डिंग्स विंड ग्रूप अफ कमपनीज नहीं बनाई है पर इसका उनर कौन है कहीं तेखा इसे मैंने सोशल मीडिया के सारी डेटा है इसमें यह लोग पेंड्राइब यह चक्कर क्या है कमपनी का एमडी और डियाईजी के बीच कोई तो लिंक है समझ गया जहां जहां धियाईजी की पोस्टिंग होई उसी वक्त उनहीं शहरों में इस कमपनी नहीं नई बिल्डिंग्स बनवाई हलो कैसे हैं डियाजी सर होस्ट इस मैं हूँ सर वही जिसने आपके 25 साल का रिकॉर्ड ठोड़ा ड्रग्स वाला इसे ही गड़ाते रहो पर तेरी बर्बादी पे साइन करके रहूंगा साइन कर दिया जब तक मैं डिपार्टमेंट के अंदर हूँ तू कोई ऑफिसर तो क्या एक वाच्मन बनने के लाइक भी नहीं रहेगा याद है ना उसी दिन कहा था मैंने याद है यह जी सर मेरी बाद भी याद रख जदिन मैं ऑफिसर बनूंगा न तू डिपार्टमेंट से बाहर होगा सुनके चटका लगा आराम से कुर्सी पर बैठ जाए सर बाई तिलक राज हमारी बिल्डिंग्स के बारे में कोई ज़्यादा इंटरस दिखा रहा है उसका CCDV फोटेज मैंने सेंड़ किया है इसका इलाज करना पड़ेगा अबचल कर बाम में ज़以前 नदू को भजके प्रस्ट में रेगाज करे बाम में आयार इंटरस झाल प्रेखने जो रेंगा लड हुफ हुआ हुआ 너 हुआ अ अच्छंछा वग। रालुं मिवड़ी थाया रालुं कि अज़े थे बिद्ध बिद्ध ए बिद्ध राद एंग तुर्ण जो भी ट्राइब करते हैं उसे सुिसाइड या एक्सिडेंट का रूप दे देते हैं वहाँ पर बिना कोई सुबूत छोड़े उनसे डॉकुमेंट्स पर साइन लेके उनको मार देना ही हमारा काम है हम सिर्फ प्रोफेशनल किलर्ज हैं अनिता का क्या? मैं साइन नहीं करूंगी साइन मार ये बच्चा और ये घर मेरे हस्बन का सपना था छोड़े बस एक साइन चाहिए बच्चे के साथ जीने का आखरी मौका बच्चे के साथ준 का, भुष्प्चे के साथուंगी बच्चे के साथित बच्चे का देनी कान बच्चे का। गप्प्भा अर्व मा बोल साइन मिल गया है वेल डन माई बॉइज और एक छोटी सी गलती हो गई है क्या हुआ सर पे छोट लगनी के बज़ा से फासी निछ चड़ा सकते है ठीक है बॉडी जंगल वाली अरिया के रेलवे ट्रैक में फेग दो मेरे रेंज में है मैं समभाल लूँगा पोस्मॉटम रिपोर्ट मैं देख लूँगा ओकी सर ऐसे लोगों को ढूंटे थे जो बिलकुल अकेले रहते हो जिनके आगे पीछे कोई पूछने वाला ना हो उन्हें जांत से मार कर उनके प्रापरटी हड़ अपलेते विंट ग्रूप के रवी शंकर जी हमसे ये सारी काम करवाते थे और फिर वहाँ पर माल हो टैलो टावर बनवाते थे अब इन सबके पीछे का मास्टर माइंड है दी आई जी तिलक राज विख्रेने कितना शरीफ है लेकिन काम करता है रक्ससों वाला ऐसे आदमी का तो एंकाउंटर करतेना चाहिए अज़िए ज़ब इसके वारे में आप चाहिए रचाहिए जब तक मैं डिपार्टमेंट के अंदर हूँ तू कोई ऑफिसर तो क्या एक वाच्मन बनने के लाइब भी नहीं रहेगा जब दिन मैं आफिसर बनूँगा न तू डिपार्टमेंट से बाहर होगा पुलिस ने राज जिमें होने वाली जिन मौतों को सूसाइट केस और एक्सिटन केस बता कर उनकी फाइल क्लोस कर दी थी आज उनका सच सामने आ गया है पता चला है कि इन सब कार डी आई जी तिलक राज के कहने पर मर्डर किया गया था पुलिस ने डी आई जी तिलक राज और उनके सभी सहयोग्यों को गिरिफतार कर लिया है क्राइम करने वाला कोई भी हो पुलिस का दिकारी क्यों ना हो उसे ना तो पुलिस बख्षेगी और ना ही कानून बख्षेगा जिससे लोगों का विश्वास बना रहे और ये बात प्रूव हो गई है ये हमारे लिए सौभागय की बात है थांक्यों एवर्यवन सब्सक्राइब केस के बारे में कुछ बता सकते है शुर शुर कि तनमे बिटा सब ठीक हो गया बिंदास बोलो है सभी को मेरा प्रणा इना पुलिस की वर्दी के आपने सीनियर पुलिस वाले का परदाफाश कैसे किया किसी जुर्म को रोकना सिर्फ पुलिस के जिम्मेदारी नहीं होती है एक सच्चे नागरे के तौर पे हमें भी कुछ करना चाहिए पुलिसी हमें बचा सकती है यह सोचना घलत है शक्तिमान बनो हिम्मत जगाओ मैं तुमारे दिल में हमेशा रहूंगा क्योंकि तुम मेरे वंशज हो मेरा आशिर्वाद हमेशा तुमारे साथ रहेगा कि नैविद के समर पयामी सुकार किजिए इसे घूर क्या रही हो पॉने तीन का अलाम रखा है हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ झाल झाल झाल